hello doston, मैं technical dev आपको मैं बता रहा हूं कि कैफियत एक्सप्रेस से हम आज अपने गांव जाएंगे और बताएंगे कि ये गाड़ी कहां कहां रुकती है। इसके जो गाड़ी नंबर है 2225 कैफियत एक्सप्रेस। सो गाइस, ये यहाँ पे प्लेटफॉर्म पे लग गई है दिल्ली के, और ये 16 नंबर प्लेटफॉर्म से यहाँ से चलेगा और अलीगढ़ के रास्ते ये आजमगढ़ जाएगा। सो गाइस, मैं आपको वीडियो में दिखाता हूँ। सो गाइस, मैं अपने गांव जा रहा हूँ और मैं बताऊँगा कि मेरे गांव में क्या क्या चीज़ है और रास्ता क्या क्या है, कैसे हमने ट्रेन से सफ़र किया है। तो बहुत कुछ बताऊंगा मैं इसके बारे में और बहुत सी चीज़ें बताऊंगा कि ये गाड़ी कहाँ कहाँ रुकती है। जैसा कि आपने देख लिया है गाड़ी को कि ये कैफियत एक्सप्रेस लग गया है। बहुत बहुत ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे और प्लेटफार्म नंबर 16 पे लगा है पुरानी दिल्ली। और बहुत ही सुपर फास्ट एक्सप्रेस है, सही टाइम पे पहुँचाती है ये और भीड़ कम रहती है इसके अंदर और पूरे दिन चलता है ये। सुपर फास्ट एक्सप्रेस है, स्टॉपेज बहुत कम है और टाइम टू टाइम चलता है ज़्यादातर, ये बहुत ही कम लेट होता है। ये गाड़ी 8:25 से यहाँ से चलेगा क्योंकि यहाँ से 8:25 का टाइम है। और ये इसका नेक्स्ट स्टॉप अलीगढ़ है। अलीगढ़ से अलीगढ़, लखनऊ, कानपुर, इटावा, ये सब इसके स्टॉपेज होते हैं। और ये सुबह आजमगढ़ पहुँचती है, 11 बजे के आसपास पहुँच जाता है और बहुत ही हाई स्पीड से चलता है ये। तो जब भी गाड़ी चलेगी तो फ़ोन ना चलाएं, क्योंकि जैसे ही लोहे वाले पुल से गाड़ी होते जाती है तो वहाँ पे कुछ स्नैचर रहते हैं जो आपका फ़ोन वगैरह छीन लेते हैं। तो यहाँ से आप जब तक गाड़ी हाई स्पीड ना पकड़ ले तो फ़ोन ना निकालें। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये गाज़ियाबाद आ चुकी है ट्रेन और इसका जो दिल्ली से छूटी है ये यहाँ पे इसका स्टॉप है गाज़ियाबाद में, और ये यहाँ पे थोड़ा लेट है और चलने के लिए ये तैयार है। और भाई हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं, ये हमारे भाई हैं, देखो ये भी साथ साथ आए हैं, पूरा मस्त। ये मालीपुर आ गए हम यहाँ पे अपने गांव। ये मालीपुर स्टेशन है और यहाँ पे क्या नाम है, पूरा सुनसान एरिया है, पानी उनी कुछ नहीं यहाँ पे। देख रहे हैं कि यहाँ भी हम बाहर जा रहे हैं, यहाँ पे गाड़ी अलाउड नहीं है। ये हमारा गांव का रास्ता है और हम एक गांव जा रहे हैं। हमारा ये ड्राइवर थोड़ा हल्का है और ये हमारा गांव का खेत है पूरा, और ये हमारा खेत है जो आपको पेड़ दिख रहा है ये हमारा ही खेत है रास्ते का, और रास्ता हमारा ये है गांव जाने का। हमारा घर आ गया है, आ गया, नमस्ते। ये हमारे पापा यहाँ पे भिंडी तोड़ रहे हैं। यहाँ ये भिंडी ये उगा रखे हैं, ये क्यारी, तो ये यहाँ पे भिंडी तोड़ रहे हैं सब्जी बनाने के लिए। ताज़ी ताज़ी भिंडी, कोई बाज़ार का कोई वो नहीं मिलावटी, अपने खेत का भिंडी है ये। hello doston, हम अपने गांव आ रखे हैं और मैं बताऊंगा थोड़ा सा कि गांव में कैसे हम लोग रहते हैं और हमारे कहाँ खेत वेत हैं और किस चीज़ की फसल लहरा रही है। सो गाइस, आप देख रहे हैं कि हमारा गांव है और मैं इस टाइम छत के ऊपर खड़ा हूँ और मैं बहुत दिन बाद आया हूँ गांव में। और यहाँ पे अच्छा मौसम है, बिल्कुल थोड़ा ठंड वगैरह भी है। और आप देख रहे हैं कि हमारा ये छत है, मैं छत पे ही खड़ा हूँ मैं। तो गाइस मैं बताऊँगा आपको कि हमारा कहाँ कहाँ मैं जाता हूँ और कैसे कैसे यहाँ पे रहते हैं हम लोग। hello doston, और आप देख रहे हैं कि हम अपने खेत में आ गए हैं और यहाँ पे जो चावल की खेती है वो यहाँ पे तैयार है और यहाँ पे कटाई शुरू हो रहा है। और आपको पता है कि मैं दिल्ली में रहता हूँ, मैं तो पहली बार आया हूँ यहाँ पे और अब इसको काट रहे हैं। ये हमारे खेत में मजदूर लगे हुए हैं और कटाई चल रही है यहाँ पे ये, और इनको हम मजदूरी देंगे काम करने के बाद। और इसको हम थोड़ा हम भी देखेंगे काट के कि कैसे काटते हैं इसे। ये चावल की खेती है, नया चावल है ये, इसकी फसल तैयार है पूरी तरह से।
एक्शन।
ये भाई हम पहली बार काट रहे हैं। <laughs>
और ऊपर से
जिंदगी में पहली बार ये हम इसकी फसल काट रहे हैं। और पानी में खड़े हो गए इसे काटना पड़ता है। <laughs> और आपको कैसा लग रहा है यहाँ पे? हम तो एक दो बार करें, हम तो थक गए, हमारे बस की नहीं है। और ये हमारे बंदे भाई दोस्त लोग काट रहे हैं, भाई लोग काट रहे हैं और ये यहीं पे रहते हैं।
दोस्त लोग घरे लोग काटा था। दोस्त लोग बताओ।
ये तो बढ़िया आराम से काट रहे हैं, ये तो ऐसे काट रहे हैं जैसे मशीन। ये पूरा काट के तो गिरा देंगे एक घंटे में पूरा।
हाँ, ये अब खमा जाओ तेरा कर ली।
तो ये इतनी स्पीड से काट रहे हैं। आप देख रहे हैं कि ये चावल है, लहरा रहे हैं। इस प्रकार से ये चावल का पेड़ होता है। ये तो कितनी स्पीड से काट रहे हैं ये।
जल्दी जल्दी गाँव के ही रहने वाले हैं। अब ये कट गया है और ये इसको ठेले पे रख रहे हैं और ये घर जाएगा और ये इसे सुखाएं, थोड़ा देर फैलाएंगे 2-3 दिन और फिर इसको किसी लकड़ पीटेंगे और पीटने के बाद फिर ये मशीन में जाएगा और मशीन से फिर घर में आएगा, घर में से खाएंगे फिर। हाँ भाई ये देखो, ये बंदे यहाँ पे चावल जो वो लेके आए हैं उसे खेत से, अब उसको लेके इसे, और ये रहा एक पत्थर का सिस्टम, इसी पे इसको पटक रहे हैं, जिससे क्या होगा कि ये जो ये चावल है वो छट जाएंगे। और इस ऐसे करना पड़ता है ये मेहनत, और इसको पूरा इस जितना भी है वो साफ़ हो जाएगा और बाद में फिर ये मशीन पे जाता है। ये देखें यहाँ से पूरा खाली हो गया ये, अब ये जानवर खाएंगे। ये हमारे घर के सामने इमली का पेड़ है और हम यहाँ इमली तोड़ रहे हैं। और ये देखें इतनी सारी हमने इमली इकट्ठा कर लिया है।